गडवा पुलिस ने शनिवार को बिभिन थाना शेत्रों से दो चोर गिरोह के साथ सदस्यों को गिरफतार किया है। चार सदस्यों को एक पिस्टल सहित चोरी की बाइक के साथ गिरफतार किया। और कुछ नकद रुपैब बरामत किये। गिरफतार चोर गिरोह सदस्यों की ओर से कांडी थाना के मोहाली चौक के पास अंजनी शर्मा से लूट की घटना को अनजाम दिया गया। नए साल में कभी थाना चेत के अंतरगत क्रिमनल एलिमेंट्स के एगेंस्ट में एंटी ग्राम चेकिंग चलाया गिया था। विशेश रूप से दो थाना चेतर में कल गढवा पुलिस को सफलता प्राप थूँ एक तो रमकंडा थाना चेतर के अंतरगत तीन लोग थे इनकों की चेकिंग के दौरान जो रमकंडा और भंडरिया मुखी पत है वहाँ सस्पीशियस शर्सिती में पाया था। पूस्टाश करने पर उननों के द्वारा कई कांडो में अपनी संडिपता को स्विकार किया गिए। न्यूजविंग के लिए गढ़वा से अतुल धर दूबे के रिपॉर्ट अगिसे धेटिजिते लेग्स पोगा इनकार्टत़ एक्ट मैंट विए फिए गरे लेट्टीज इनकी विएड़ इनकार्जार्थ एडित कानल रिव को इनकार्णार्टट्थना इनकार्टटूथ ज़ा जब बईता हैं पूरो डियुछेजिता हैं विए अजए प्रिवाज पの listen, I had gotten in touch with White Hat tiene and was very happy with the progress and how he was doing So then I thought that why not to implemented it in our school? so that all the students are able to learn you know this thing I started coding because we can make our thoughts real we can interact with the computer White Hat Junior is helping me to create a web browser And I think on this part White Hat is actually leading on this coding platform it is definitely a very good platform and one should implement in every school